नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul जैन। आप में से जो लोग भी क्रिकेट देखते होंगे, आपको पता है मैचेस के बीच में कई बार बारिश हो जाती है, ये तो हमको पता है, और जो दर्शकों का मजा खराब होता है वो तो होता ही है, लेकिन बारिश होने के कारण कई बार क्या होता है, जो टीम दूसरी बैटिंग कर रही होती है उनका टारगेट रिवाइव हो जाता है। ये आपने देखा है कि नहीं देखा है? ये तो पता होगा ना आप में से जो भी लोग क्रिकेट देखते हैं कि भाई टीम ने बनाए थे इतने रन 50 ओवर में, अब आप अब वो 50 ओवर कम होके जो है दूसरी टीम को 35 ओवर मिलेंगे, तो टारगेट एक अलग प्रकार से रिवाइज किया जाता है। तो अगर आप क्रिकेट देखते हैं तो आपको पता होगा कि यह टारगेट को नया लक्ष्य जो सिद्ध करने की प्रक्रिया है, इसमें हमेशा Duckworth Lewis सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, जिसको अब जो है Duckworth Lewis डीएलएस सिस्टम कहा जाने लगा है। क्यों कहा जाने लगा है आपको आगे बताऊंगा। तो भाई Duckworth Lewis व्यवस्था जो है ये क्या है, इसके बारे में आज हम समझेंगे। इस, इसलिए और इसलिए भी समझेंगे कि इसके जो एक संस्थापक थे फ्रैंक Frank Duckworth, जिनके नाम पर इसको रखा गया, जिन्होंने बेसिकली इस प्रक्रिया की शुरुआत की, एक ब्रिटिश व्यक्ति थे, उनकी आज मृत्यु हो गई है। चौरासी वर्ष के थे, काफी उम्र थी, उनकी आज जो है मृत्यु हो गई है। तो Frank Duckworth ने यह क्या व्यवस्था बनाई जिसने शायद हम ये कह सकते हैं कि क्रिकेट मैचेस पर या जिस तरह से क्रिकेट दुनिया भर में खेला जाता है उस पर किसी भी क्रिकेटर से ज्यादा प्रभाव शायद Frank Duckworth का पड़ा। यह उनके जीवन की लेगेसी है। तो आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि भाई ये Duckworth Lewis सिस्टम जो है ये क्या था और इसके पहले क्या होता था। तो लेकिन ये सब चर्चा शुरू करने के पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा P2I बैच जो है वो शुरू हो चुका है 26 तारीख से, 30 तारीख तक उस पर लगी है सेल। एजे लाइव कोड लगा के आप पच्चीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में उससे जुड़ सकते हैं। रोज तीन घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और मेंस दोनों के, मेंस के क्वेश्चंस का आपको डेली फीडबैक मिलेगा। इसके अलावा प्री और मेंस दोनों की पूरी टेस्ट सीरीज, 18 किताबें आपके घर पे, और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए आपको हम दिल्ली बुलाएंगे। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब इसी खर्चे में इंक्लूडेड होगा। तो आज ही एजे लाइव कोड लगा के इस बैच से जुड़िए और अपनी तैयारी को एक सही दिशा प्रदान कीजिए। याद रखिए सेल केवल 30 तारीख तक है, 30 के बाद ये फिर से उनतीस नौ सौ निन्यानवे का हो जाएगा। तो भाई आप जो है आज ही जुड़ जाइए क्योंकि बैच चल रहा है। ठीक है, चलिए। तो भाई आप में से आप लोग तो सब बहुत युवा होंगे, आपको याद नहीं होगा, आ, ये पूरी जो शुरुआत हुई कि यार क्रिकेट में टारगेट रिवीजन एक अलग तरह से करना चाहिए, इसकी शुरुआत हुई उन्नीस सौ के वर्ल्ड कप फाइनल से। तो मैं आपको सिनारियो बताता हूं, आप में से जो क्रिकेट लवर है मेरी तरह वो समझ पाएंगे। तो उन्नीस सौ बानवे का वर्ल्ड कप सेमीफाइनल, माफ कीजिएगा, पचास ओवर का ही होता था उस टाइम, टी ट्वेंटी वगैरह तो कुछ था नहीं, तो वर्ल्ड कप चल रहा था और उसका सेमीफाइनल मैच चल रहा था। और आप सोच सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट होता है भाई वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल वगैरह। तो तो वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल चल रहा था और दो टीमें इस मैच में आपस में टकरा रही थी। दक्षिण अफ्रीका जो कि भाई बहुत मजबूत टीम थी उस समय, अभी भी मजबूत टीम मानी जाती है, उस समय भी बहुत मजबूत थी, उनका मुकाबला हो रहा था इंग्लैंड से। ठीक है, तो दक्षिण अफ्रीका जो है वो टारगेट को चेज कर रहा था, दूसरी बैटिंग कर रहा था। और एक सिनारियो, एक स्थिति ऐसी आई कि दक्षिण अफ्रीका को जीतने के लिए तेरह बॉल्स में बाईस रन चाहिए थे। अब आप लोग सब टी ट्वेंटी वाले जमाने के लोग हैं तो आपको लगेगा ये तो बहुत आसान है। उतना आसान भी नहीं था उस समय, इतनी तेज बैटिंग नहीं होती थी खास तौर पे फिफ्टी ओवर मैचेस में, लेकिन तब भी मतलब चांसेस थे कि अगर एक दो शॉट्स लग जाएं तो ये हो जाएगा। तो संभावना मानी जा रही थी कि साउथ अफ्रीका के पास एक अच्छा मौका है कि वो इस मैच को जीत सकता है, इस बात की पर्याप्त संभावना मानी जा रही थी। अचानक से बारिश आ गई। ठीक है, अब उस समय बेटा जो टारगेट फिक्स करने के लिए जो तरीका यूज किया जाता था उस तरीके को कहते थे मोस्ट प्रोडक्टिव ओवर मेथड। जो तरीका होता था वो क्या होता था? मोस्ट प्रोडक्टिव ओवर, ये एक तरीका यूज किया जाता था। तो ये देखता था कि भाई जो जिस टीम ने पहले बल्लेबाजी करी है उसने अपने सबसे अच्छे ओवर्स में जितने रन बनाए हैं उसी के हिसाब से टारगेट सेट किया जाता था। जैसे मान लो टीम ने पचास ओवर खेले, पचास में से मान लो छह ओवर मेडन चले गए जिनमें कोई रन नहीं बना, तो अगर छह ओवर तक कम हो रहे हैं तो टारगेट में कोई भी कमी नहीं होगी। यानी कि अगर आप टारगेट कम कर रहे हो, आपके ओवर्स कम हो रहे हैं, तो सबसे पहले सबसे खराब ओवर हटाए जाएंगे। तो भाई पहले बैटिंग करते हुए इंग्लैंड की टीम ने कुछ एक ओवर तो मेडन निकाले ही होंगे भाई, उस टाइम तो मेडन ओवर हो जाते थे। तो इस कारण से जो भी ये सिस्टम था, इस सिस्टम के कारण क्या हुआ, जो लक्ष्य साउथ अफ्रीका के सामने तेरह बॉल में बाईस रन था, जो कि मुश्किल था लेकिन अचीवेबल था, हो सकता था, इस टारगेट को रिवाइज करके कर दिया गया एक बॉल में बाईस रन। अब यार एक बॉल में बाईस रन तो आप लोग अब जानते ही हो, ये तो असंभव है यार, आप ज्यादा से ज्यादा छक्का मार सकते हो। तो भाई एक बॉल में बाईस रन तो इंपॉसिबल है। तो एक तरह से साउथ अफ्रीका को इंग्लैंड ने नहीं हराया, जो उस समय टारगेट रिवीजन का जो तरीका था, जो नया लक्ष्य तय किया गया, उस टारगेट रिवीजन के तरीके ने साउथ अफ्रीका को हरा दिया। दुनिया भर में इस बात को लेकर बड़ा विवाद हुआ, बहुत नाराजगी व्यक्त की गई, लेकिन यार अब जो फैसला हो गया वो तो हो गया। हालांकि इंग्लैंड की टीम फाइनल में पाकिस्तान से हार गई और इंग्लैंड को वर्ल्ड कप नहीं मिला, पाकिस्तान को मिला। खैर वो एक अलग कहानी है, लेकिन पूरी दुनिया में इस बात पर चिंता जाहिर की गई कि यार ये जो लक्ष्य को पुनर्निर्धारित करने का तरीका है ये सही नहीं है। तो ऐसे में एक ब्रिटिश स्टैटिस्टिशियन थे, एक सांख्यिकी शास्त्री, जो लोग अंकों गणनाओं के साथ काम करते हैं, एक ब्रिटिश सांख्यिकी शास्त्री जो होते हैं, स्टैटिस्टिशियन जिनको हम कहते हैं, जिनका नाम था Frank duckworth. यहां से इनकी कहानी शुरू होती है। Frank duckworth ने क्या किया, एक पेपर लिखा और उस पेपर का नाम मैं नोट करके लाया हूं। इन्होंने एक पेपर लिखा और उन्होंने क्या किया, अपने पेपर का नाम लिखा a fair result in foul weather. ये इस नाम का इन्होंने पेपर लिखा, अ फेयर रिजल्ट यानी कि खराब मौसम में एक सही रिजल्ट, एक न्यायोचित रिजल्ट कैसे निकालना चाहिए, इस आधार पर इन्होंने एक पेपर लिखा। और इस पेपर की दुनिया भर में बहुत चर्चा हुई, क्योंकि उस समय तक आईसीसी वगैरह ने कोई ये स्वीकार नहीं किया था। बस दुनिया भर में इस पेपर की चर्चा हुई कि यार इस व्यक्ति ने जो ये सुझाव दिए हैं इस पेपर में, ये अच्छे सुझाव हैं। फिर आईसीसी ने इस पर चर्चा करनी शुरू की। उन्नीस सौ सत्तानवे में, उन्नीस सौ बानवे में ये पेपर लिखा था duckworth ने उस सेमीफाइनल मैच के बाद। उन्नीस सौ सत्तानवे में उनके थोड़े थोड़े बहुत बदलाव किए गए और आईसीसी ने पहली बार इस मेथड को ट्राई करने के लिए स्वीकार किया, ट्रायल किया गया। और उन्नीस सौ निन्यानवे में क्या हुआ, इन्होंने और इनका सहयोगी जो थे लुइस साहब थे, वो इनके सहयोगी थे, साथ में काम करते थे ये लोग। उन्नीस सौ निन्यानवे में आईसीसी ने ये तरीका जो है ये अपनाया और Duckworth Lewis सिस्टम जो है इसको अपनाया गया। इसको जो है एक, एक प्रॉपर तरीके के तौर पे आईसीसी ने अपनाया और इसके जरिए अब जो है बारिश से प्रभावित मैचों के टारगेट जो है वो, लक्ष्य जो है वो इससे निर्धारित होने लगे। अब 2014 में इसमें थोड़ा परिवर्तन किया गया, वो क्या किया गया आपको बताऊंगा। तो यार यहां पर क्या करते हैं ये लोग, ये लोग आमतौर पे क्या करते हैं, इन, इनका तरीका ये होता है कि ये क्या करते हैं भाई, इनका मेथड जो है ये क्रिकेट में संसाधनों के बारे में बात करते हैं कि भाई टीम जो दूसरी बैटिंग कर रही है, जो एक, एक टारगेट का पीछा कर रही है, एक लक्ष्य का पीछा कर रही है, उसके पास कितने संसाधन उपलब्ध हैं। और संसाधन ये दो तरह के मानते हैं। एक संसाधन होता है बॉल्स, कि भाई कितनी गेंदें अभी बाकी हैं, अभी मैच में कितनी बॉल फेंकी जानी बाकी है, और दूसरा उनके पास अभी कितने विकेट्स बाकी हैं। भाई निश्चित सी बात है, आप में से जो लोग क्रिकेट नहीं देखते उनको शायद ये कम समझ में आए, लेकिन तब भी जो लोग क्रिकेट देखते हैं आपको पता है कि यार अगर आपके पास 50 बॉल्स हैं खेलने के लिए तो आप ज्यादा रन बना सकते हो, 20 बॉल हैं तो आप कम रन बनाओगे। ऐसे ही अगर मान लो आपके पास 50 बॉल्स हैं पर विकेट केवल दो ही बचे हैं तो आप कम रन बना सकते हो, लेकिन आपके पास 50 बॉल बची है और आपके पास अभी 8 विकेट बचे हैं तो आप ज्यादा रन बना सकते हो। तो इन दोनों संसाधनों के बढ़ने से क्या होता है, आपके जो स्कोरिंग पोटेंशियल है, जो आपके रन बनाने की संभावना है, वो निश्चित तौर पर बढ़ती है। तो इन संसाधनों के आधार पर इन्होंने एक फॉर्मूला बनाया जिसमें ये सोचते हैं कि भाई जब टीम अपना चेज शुरू करती है, जब पहली बॉल फेस करने कोई टीम आती है तो उसके पास 100% संसाधन होते हैं, सारे ओवर होते हैं, सारे विकेट होते हैं। फिर धीरे धीरे विकेट भी आउट होते जाते हैं और बॉल्स भी कम होती जाती हैं, तो संसाधन घटते जाते हैं। तो किसी भी दी हुई परिस्थिति में आपके पास कितने संसाधन हैं, उनके आधार पे ये आपका एक जो है लक्ष्य निर्धारित करते हैं। जैसे आप एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताता हूं, जैसे मान लीजिए किसी टीम ने एक स्कोर बनाया तो ये हर विकेट के लॉस के साथ आपका टारगेट बढ़ता जाता है। जैसे मान लीजिए 15 ओवर में आपके 80 रन है, जब तक वो एक विकेट पर है तो यह माना जाएगा कि आप जो है, अगर आपका एक विकेट गिरा है तो duckworth lewis के हिसाब से 80 रन आपका सही स्कोर है। लेकिन अगर आपका जैसे ही दूसरा विकेट गिरता है, आप कई बार देखेंगे अगर आपका दूसरा विकेट गिर गया तो 90 रन आपका टारगेट अचानक से हो जाता है, क्योंकि विकेट गिरने से आपके संसाधन जो है वो कम हो गए। तो इसीलिए अक्सर देखा गया है जो बारिश से प्रभावित मैचेस होते हैं जहां duckworth lewis सिस्टम आने की संभावना होती है, टीमें अक्सर प्रयास करती हैं कि हमारे विकेट ज्यादा ना गिरे, विकेटों को वो बचाकर रखने की कोशिश करती हैं। तो भाई ये सिस्टम लगा। अब इसमें कुछ इसकी आलोचनाएं हैं जिनको बाद में एक अन्य सांख्यिकी शास्त्री ने अब साथ में जुड़कर जो है, स्टर्न नाम के सांख्यिकी शास्त्री थे जिन्होंने इसमें जुड़कर इसमें कुछ बदलाव करने की कोशिश भी करी। उसके बाद ये डीएल सिस्टम से डीएलएस हो गया, duckworth lewis stern सिस्टम हो गया। तो एक इसमें जो इसकी कुछ प्रमुख आलोचनाएं हैं, वो पहली प्रमुख आलोचना यह है कि यह विकेटों को बहुत ज्यादा वेटेज देता है, कि विकेट बहुत महत्वपूर्ण है इसमें। मतलब इस इसकी जो कैलकुलेशन है उसमें विकेट गिरने के कारण आपका लक्ष्य बहुत ज्यादा परिवर्तित हो जाता है, जबकि अब क्रिकेट का नेचर बदल गया है। भाई पहले टीमों में पांच बैट्समैन खेलते थे, बाकी बॉलर होते थे, अच्छे बैट्समैन खेलते थे। अब तो आप टीमें देखो तो नंबर नाइन तक बैट्समैन होते हैं यार, तो विकेट गिरने की अब उतनी वैल्यू रह नहीं गई है जितनी पहले होती थी। तो यह पुराने जमाने के क्रिकेट से थोड़ा सा ज्यादा प्रेरित लगता है। इसीलिए आपको क्या दिखेगा, आपको दिखेगा कि एक तो अब जो है नए टाइप का क्रिकेट जो है, जो बहुत आक्रामक क्रिकेट होता है, जहां पर नंबर नाइन तक जो बैटिंग करता है वो बैटिंग कर सकता है, वो इतना इंपॉर्टेंट उसमें उसमें ये सही नहीं बैठता। इसके अलावा टी ट्वेंटी क्रिकेट में यह बहुत ज्यादा एक्यूरेट नहीं बैठता, क्योंकि टी ट्वेंटी में क्या होता है, टीमों को बीस ही ओवर खेलने होते हैं, तो टीमें आमतौर पे अपने विकेट्स को ज्यादा महत्ता देती नहीं है, क्योंकि बीस ही ओवर तो बैटिंग करनी है कुल मिला के। तो इसीलिए यह थोड़ा सा एक्यूरेट जो है आधुनिक क्रिकेट में कम माना जाता है। 2014 में एक स्टर्न नाम के सांख्यिकी शास्त्री थे, स्टर्न नाम के एक व्यक्ति थे, एक और गणितज्ञ थे, उन्होंने भी इसमें थोड़े बदलाव किए और उसके बाद अब जो नया सिस्टम है वो duckworth lewis stern सिस्टम के नाम से जाना जाता है। और आज की तारीख में भी सारे क्रिकेट मैचेस जो हैं वो इसी के आधार पर निर्धारित होते हैं। आप में से जिन लोगों को ऐसा लग रहा है कि ये सिविल सर्विसेज के लिए कैसा जरूरी है, तो मैं आपको 2013 का एक प्रश्न बता सकता हूं। यहां पे मेरे पास है 2013 का एक सवाल है, मैं आपको बताता हूं। UPSC ने बेटा 2013 में सवाल पूछा है, अंग्रेजी में है मेरे पास, what do you understand by umpire decision review. ठीक है, यह अंपायर डिसीजन रिव्यू पर आया हुआ है कि बैट के एज को लेकर। ठीक है, तो इस तरह की जो नई टेक्नोलॉजीज वगैरह आती हैं क्रिकेट में, उन पर सवाल मेंस में पूछा गया है। तो संभावना है कि आपसे duckworth lewis को लेकर भी, क्योंकि विवाद होते रहते हैं, तो उस पर भी सवाल पूछा जा सकता है।
बेसिक चीजें आपको बस पता होनी चाहिए, बहुत ज्यादा जानकारी जो मैंने आपको बता दिया इससे ज्यादा जानकारी की कोई आवश्यकता आपको है नहीं, ठीक है। चलिए, तो अभी के लिए इतना ही। आपको मैं जाते जाते फिर से बता दूं कि हमारा P2I बैच जो है वो शुरू हो चुका है, 30 तारीख तक सेल है, पच्चीस नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। एजे लाइव कोड लगाना याद रखिएगा। रोज 3 घंटे की क्लास जो है live class, mentorship, daily practice questions, pre और मेंस के, मेंस के क्वेश्चंस का समाधान, सोल्यूशन, फीडबैक, प्री और मेंस दोनों की टेस्ट सीरीज, 18 किताबें आपके घर पे। और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए आपको दिल्ली बुलाना, आपका रहना, खाना, पढ़ना सब इसी खर्चे के अंदर, ये सब आपको मिलेगा अगर आप इस बैच से जुड़ जाएंगे। अभी मौका है, पच्चीस नौ सौ निन्यानवे में मिल रहा है, तुरंत ले लीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।